न थके कभी पैर, न कभी हिम्मत हारी है। न थके कभी पैर, न कभी हिम्मत हारी है। हौसला है ज़िंदगी में कुछ करने का, इसलिए अभी भी सफ़र जारी है। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल tarkik gyan पर। तो फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए साइंस के कुछ क्वेश्चंस लेकर आए हैं जो पिछले एग्जाम्स में अक्सर रिपीट होते रहते हैं। तो चलिए अपने क्वेश्चंस पर बढ़ते हैं बिना टाइम गंवाए। पहला प्रश्न है, ताजे मूत्र में कोई खास गंध नहीं आती, लेकिन कुछ समय बाद उसमें अमोनिया जैसी तेज गंध आने लगती है, क्यों ऐसा होता है? ऑप्शन देखते हैं, क्योंकि उसमें जीवाणु नहीं होते या वायरस की उपस्थिति के कारण, क्योंकि जीवाणु द्वारा यूरिया अमोनिया में बदल जाता है, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो सही विकल्प यहाँ पर दोस्तों है को, क्योंकि जीवाणु जो हैं उसमें जो जीवाणु उपस्थित रहते हैं उनके द्वारा जो मूत्र में यूरिया होती है उसको अमोनिया में बदल दिया जाता है, इसीलिए उसमें अमोनिया जैसी गंध आने लगती है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। ग्रेगर मेंडल ने किस पौधे पर शोध कर आनुवंशिक सिद्धांत का प्रतिपादन किया था? जो आनुवंशिकता का सिद्धांत दिया था वो मेंडल जी ने दिया था। यहाँ किस पौधे पर प्रयोग किया था उन्होंने? मटर के पौधे पर, चने के पौधे पर, मूंग के पौधे पर, या फिर इनमें से सभी पर? तो सही विकल्प यहाँ पर बनता है ए वाला ऑप्शन, मटर के पौधे पर उन्होंने शोध किया था। आपकी स्क्रीन पर अगला अगला प्रश्न रहा, मलेरिया के उपचार की दवा किस स्रोत से प्राप्त किया जाता है? जो मलेरिया होता है उसके उपचार की जो दवा होती है उसके लिए कौन सा सोर्स प्रयोग में लाया जाता है? ताड़ के वृक्ष से, या सिनकोना के वृक्ष से, या फिर खजूर के वृक्ष से, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो सही विकल्प यहाँ पर दोस्तों है ऑप्शन नंबर बी वाला, सिनकोना वृक्ष से जो है मलेरिया के उपचार की दवा प्राप्त की जाती है। आपको स्क्रीन पर दिख रहा है सिनकोना वृक्ष, ठीक है। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अपने चार नंबर प्रश्न है, अफीम जो एक पादप उत्पाद है किससे प्राप्त होता है? जो अफीम होती है ना, ये एक पादप से प्राप्त होने वाला मादक पदार्थ है। ये फूलों से मिलता है, पत्तियों से मिलता है, सूखे लेटेक्स से लेटेक्स से मिलता है, या फिर जड़ों से मिलता है। तो दोस्तों सही विकल्प यहाँ पर बनता है सूखे लेटेक्स से। देखिए यहाँ पर अफीम एक पादप है, इसी से अफीम निकाला जाता है। इसकी जो इसका जो तने का पार्ट होता है वहाँ से एक लेटेक्स मतलब एक गाढ़े कलर, गाढ़ा जो है पदार्थ होता है दूध के तरीके का, वो यहाँ पर निकाल के उसे सुखाया जाता है। अगर गांव में रहते होंगे आप लोगों ने तो देखा होगा इस पादप को, है ना। और वैसे अब बहुत ही रेयरली देखने को मिलता है। अगला प्रश्न है हमारा, मवेशियों में बांझपन किस रोग के कारण होता है? जो बांझपन है वो उनमें किस रोग के कारण होता है? टीबी से होता है, बैंग रोग से होता है या नपुंसकता से होता है? इनमें से कोई नहीं। सही विकल्प यहाँ पर बी वाला है, बैंग रोग से उनमें बांझपन का रोग होता है। अगला प्रश्न है दोस्तों छह नंबर, प्रोटीन का सबसे अधिक समृद्ध स्रोत कौन सा है? चना है, सोयाबीन है, मूंग है या फिर इनमें से कोई नहीं। सही विकल्प यहाँ पर बनता है बी, सोयाबीन। अगला प्रश्न है, अंतरिक्ष यात्री को अंतरिक्ष किस रंग का दिखता है? पीला दिखता है, नीला दिखता है, काला दिखता है या फिर भूरा दिखता है? सही विकल्प यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी वाला, जो काला है ये दिखता, ऐसा दिखता है अंतरिक्ष यात्री को अंतरिक्ष में जाने पर। अगला प्रश्न है आठ नंबर, रक्तदाब को मापने के लिए प्रयोग किया जाता है। क्या प्रयोग किया जाता है रक्तदाब को मापने के लिए? स्फिग्मोमैनोमीटर या फिर अमैनोमीटर या उपर्युक्त दोनों या इनमें से कोई नहीं। सही विकल्प यहाँ पर बनता है स्फिग्मोमैनोमीटर। अगला प्रश्न है, रेडियन किसकी इकाई है? लंबाई की इकाई है, द्रव्यमान की या फिर कोण का या फिर इनमें से कोई नहीं। सही विकल्प यहाँ पर बनता है कोण। रेडियन जो है वो किसका इकाई है? कोण का इकाई है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर रहा, ये देखिए, खून की कमी को क्या कहा जाता है? चेचक कहते हैं, रतौंधी कहते हैं, स्कर्वी कहते हैं या फिर एनीमिया कहते हैं। सही विकल्प डी वाला बनता है ऑप्शन, खून की कमी से जो रोग होता है उसे एनीमिया कहा जाता है। तो फ्रेंड्स, वीडियो अगर आपको पसंद आया तो इसे लाइक ज़रूर करें। धन्यवाद।